हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में, जिसमें आज हम देखने वाले हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जीवन परिचय और बोर्ड एग्जाम में किस तरह से आएगा, आइए देखते हैं। ये आएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। क्वेश्चन है, निम्न में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय एवं कृतियों पर प्रकाश डालिए, ठीक है। पांच नंबर पे क्वेश्चन आएगा और इसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। जैसे इसमें है वासुदेव शरण अग्रवाल, कन्हैयालाल मिश्र और हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। और हजारी प्रसाद द्विवेदी का हमने लिख रखा है, ठीक है। और आप हम ये दो जो हैं हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। हमने वीडियो घेर रखी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसको करना कैसे है। जीवन परिचय, ठीक है, हेडिंग बना लेनी है जीवन परिचय, और जीवन परिचय में लिखना है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन 1907 ईस्वी को बलिया जिले के छपरा नामक गांव में हुआ था, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? छपरा नामक गांव में, और कहाँ के? बलिया जिले के, ठीक है। और कब हुआ था इनका जन्म? सन 1907 ईस्वी को, ठीक है। 1907 ईस्वी में बलिया जिले के छपरा नामक गांव में हुआ था, ठीक है। आपको याद कर लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद लिखना है, इनके पिता का नाम अनमोल द्विवेदी था तथा माता का नाम ज्योति कली था, ठीक है। इनके पिता का नाम क्या था? अनमोल द्विवेदी, और माता का नाम ज्योति कली था, ठीक है। फिर उसके बाद लिखना है, इन्होंने हिंदी एवं संस्कृत भाषाओं का गहन अध्ययन किया, ठीक है। इन्होंने हिंदी एवं संस्कृत, ठीक है, हिंदी का और संस्कृत का घर पर ही अध्ययन किया, ठीक है। फिर उसके बाद लिखना है, सन 1956 ईस्वी को भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से नवाजा, ठीक है। सन 1956 ईस्वी को भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से नवाजा, ठीक है। और फिर उसके बाद लिखना है, ये उत्तर प्रदेश सरकार की हिंदी ग्रंथ अकादमी के अध्यक्ष भी रहे, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश भारत सरकार के हिंदी ग्रंथ अकादमी के अध्यक्ष भी रहे, ठीक है। फिर अंत में लिख देना है, सन उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को इनका निधन हो गया, ठीक है, मतलब इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। हम जीवन परिचय में बस इतना ही लिखते हैं, उसके शिक्षा दीक्षा के बारे में और जन्म मृत्यु और उनके माता पिता का नाम, यही हम बस जीवन परिचय में लिखते हैं। फिर उसके बाद हेडिंग बना देनी है साहित्यिक परिचय, और साहित्यिक परिचय में हेडिंग बनाकर लिखना है, आधुनिक युग के ग्रंथकारों में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का महत्वपूर्ण स्थान। आधुनिक युग में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का महत्वपूर्ण स्थान था, ठीक है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी आधुनिक युग के मूर्धन्य निबंधकार भी थे, ठीक है, मूर्धन्य निबंधकार भी थे, ठीक है, ये आधुनिक युग के, ठीक है। फिर उसके बाद लिखना है, इनकी कुछ रचनाएं निम्न प्रकार हैं, ठीक है। और रचनाएं क्या हैं आइए देखते हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका, ठीक है, कुटुज, अशोक के फूल, बाणभट्ट की आत्मा, ठीक है। ये चार रचनाएं हैं, आपको सिर्फ दो रचनाएं लिखनी है, या जितना क्वेश्चन बोलेगा उतनी लिखनी है, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा दो, दो के लिए बोलेगा, बस आपको दो ही लिखनी है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा जीवन परिचय कंप्लीट हो जाएगा। और जो आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।